तो आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel RNS education news में। दोस्तों, इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड के बारे में। दोस्तों, 23 जून से लेके और आज तक दोस्तों लगातार ये सूचनाएँ आप सुन रहे हैं, आरपीएससी का फर्स्ट ग्रेड एग्ज़ाम रद्द होगा, एग्ज़ाम आगे होगा और बहुत से समाचार पत्र और यूट्यूब चैनल्स या अदर जो सोशल मीडिया है उसके माध्यम से बहुत सारी जानकारियाँ हैं वो आप लोगों को मिल रही हैं। कुछ जानकारियाँ उसमें फेक भी हैं। कल का जो अगर हम सीकर भास्कर की बात करें तो वहाँ कहा था कि वो एग्ज़ाम तय समय पर ही होगा और दोस्तों उसी में कार्मिक विभाग ने भी वर्गीकरण मांगा है। तो दोस्तों ये बहुत सारी चीज़ें हैं जो यहाँ पर लाखों अभ्यर्थियों को यहाँ पर परेशान कर रही हैं, वो इसलिए असमंजस बना हुआ है। कोई भी चीज़ें, कल जो एक इमेज भी वायरल हुआ था उसमें कहा गया था कि व्याख्याता भर्ती परीक्षा स्थगित जो जनवरी माह में होने वाली थी उसी को लेकर के ये चीज़ें आई थी। तो दोस्तों इस तरीके से अभी ऑफिशियली अनाउंसमेंट नहीं किया गया है, लेकिन ऑफिशियली अपडेट आ जाएगा तो उसी पर हम चर्चा करेंगे। और ये इतना तय मान के चलिए दोस्तों, जैसा कि आपका यूट्यूब चैनल कहता आया हंड्रेड परसेंट यहाँ पर ये एग्ज़ाम दोस्तों सौ परसेंट आगे जाएगी, निश्चित तौर पर आगे जाएगी। तो दोस्तों ये आज की न्यूज़ है और इस न्यूज़ में दिया गया है जिस सीकर भास्कर की आप कल आप बात कर रहे थे उसी की ये खबर है। आज फिर से आप देख सकते हैं, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की ग्यारह भर्तियों को स्थगित करने के बाद उलझन में है अभ्यर्थी। स्कूल व्याख्याता भर्ती के मामले में एक दो दिन में हो सकता है फैसला। तो दोस्तों ये सीकर की खबर है, भास्कर संवाददाता सीकर, और इन्होंने कल कहा था कि तय समय पर होगी। आप खुद एनालिसिस कर लीजिए, सच्चाई जब हो तय होगा कि जब ये प्रेस नोट आ जाएगा तो आरपीएससी प्रेस नोट जारी कर देगा एक से दो दिन के अंदर। राजस्थान लोक सेवा आयोग की ओर से कराई जाने वाली स्कूल व्याख्याता भर्ती परीक्षा को लेकर आरपीएससी के सचिव के के शर्मा गुरुवार को जयपुर जा सकते हैं। वो आज जयपुर आ रहे हैं और इस मामले में उनकी बात होगी। स्कूल व्याख्याता भर्ती में पदों के वर्गीकरण और नए आवेदन के मसले पर आयोग के सचिव के के शर्मा कार्मिक विभाग के अधिकारियों से वार्ता कर सकते हैं। तो आयोग ने यहाँ पर शिक्षा विभाग सहित अन्य विभागों की जिनकी भर्तियाँ होनी हैं उन पदों के नए वर्गीकरण को लेकर पत्र लिखा है। सूत्रों के अनुसार एमबीसी और ईडब्ल्यूएस आरक्षण का लाभ इस भर्ती में दिए जाने के मामले को लेकर यह भर्ती आगे खिसक सकती है। तो दोस्तों राजस्थान चयन कर्मचारी चयन बोर्ड ने तो यहाँ जो ग्यारह भर्तियाँ थी उनको स्थगित भी कर दिया है, लेकिन आरपीएससी का अपडेट अभी आना बाकी है। तो यही यहाँ पर एक असमंजस बना हुआ है आप लोगों के बीच, क्या होगा क्या नहीं होगा, क्योंकि जब कोई भी चीज़ आती है वायरल हो जाती है, अच्छी हो या फेक हो, तो उस पर यहाँ पर स्ट्रेस आना बहुत लाजमी है, हो जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर अभी ऑफिशियली अपडेट का हमें इंतज़ार करना पड़ेगा एक से दो दिन का, तब ये स्थिति यहाँ पर स्पष्ट होगी। बाकी इस खबर के आधार पर भास्कर ये न्यूज़ है, इसमें आप देख सकते हैं। गौरतलब है कि आरपीएससी ने 5000 पदों पर भर्ती निकाली थी। पूर्व में जनवरी माह में भी इस भर्ती की तिथियाँ घोषित हो चुकी थी, लेकिन सरकार ने अभ्यर्थियों की मांग देखते हुए आरपीएससी से इसे आगे खिसकाने को कहा था। उसके बाद परीक्षा स्थगित कर दी गई थी। अभी यह परीक्षा जुलाई में प्रस्तावित है, लेकिन इस पर अभी संशय बरकरार है। स्कूल व्याख्याता भर्ती परीक्षा की तैयारी करे अभ्यर्थी अभी भी असमंजस की स्थिति में है। तो दोस्तों, यहाँ पर अभी एक से दो दिन का यहाँ पर समय इसमें लगेगा। तो बिल्कुल भी आप लोग इस तरीके से, मैं तो ये कहूँगा एक यूट्यूब के नाते और एक आप लोगों के छोटे भाई के नाते कि आप लोग जो फेक न्यूज़ आती हैं और जो फेक चैनल्स वीडियो बनाते हैं उन पर ध्यान ना दें, अपना कंसंट्रेट करें और पढ़ाई करते रहें। निश्चित तौर पर एग्ज़ाम तो आगे जाने वाला है, इसमें कोई शंका नहीं है, शक नहीं है, लेकिन फिर भी बेवजह के जो ऑडियो वीडियो या फिर जो फ़ोटो जाते हैं आपको इस एग्ज़ाम्स को लेकर सोशल मीडिया पर, तो वहाँ पर थोड़ा सा अपने आप को कंट्रोलित करें और संयमित रहें। और ये प्रेस नोट आ जाएगा, निश्चित तौर पर आ जाएगा। तो दोस्तों फ़िलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। जानकारी अच्छी लगे, वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक भी करें। जय हिंद, जय भारत।